राजधानी पटना में 1000 पुलिस वालों को सुरक्षा में उतार दिया गया है। 150 मजिस्ट्रेटों की तैना-, तैनाती कर दी गई है। और यह सब कुछ क्यों? तो G20 की बैठक राजधानी पटना में होनी है। 20 अलग-अलग देशों की जो प्रतिनिधि हैं वो राजधानी पटना में पहुंच रहे हैं। इटली के, ब्राजील के प्रतिनिधि आ चुके हैं और इनकी सुरक्षा में 150 मजिस्ट्रेट और 1000 से ज्यादा पुलिस वालों को सड़क पर उतार दिया गया है। वो जहां होंगे उस काफिले को सुरक्षा देने के लिए, जहां पर कार्यक्रम होगा वहां पर सुरक्षा देने के लिए इन लोगों को तैनात किया जा चुका है। आगे आपको हम पूरी खबर बताएंगे कि कैसे तेजस्वी यादव ने इन सबके लिए विशेष तौर पर इंतजाम किया है कि जब ब्राजील के, इटली के अलग-अलग 20 देशों के यहां पर प्रतिनिधि आएंगे तो उनको क्या दिखाया जाएगा और कैसे बिहार की ब्रांडिंग होगी। बाकी नमस्कार, मेरा नाम है मोहित कुमार सिंह और आप जनता जंक्शन देख रहे हैं। सबसे पहले आपको सिक्योरिटी के लिए बताते हैं कि 1000 से ज्यादा पुलिस वालों को जो बिहार पुलिस मुख्यालय है, पुलिस हेडक्वार्टर, उसके निर्देश पर सुरक्षा के मद्देनजर मैदान में उतारा गया है। वे सड़क पर उतरकर सुरक्षा देंगे। 150 मजिस्ट्रेटों को तैनात किया गया है और बताया जा रहा है कि 24 घंटे मेहमान जहां पर रहेंगे वहां पर 2 लेयर में सुरक्षा दी जाएगी। मतलब कि दो अलग-अलग लेयर में सिक्योरिटी का बंदोबस्त है और सिक्योरिटी इतनी तगड़ी कि कोई मेहमानों को चाह कर भी नुकसान ना पहुंचा पाए। अब चूंकि ब्राजील, इटली और अलग-अलग तमाम 20 देशों के मेहमान हैं, 20 देशों के प्रतिनिधि यहां पर हैं, अगर उनको थोड़ा भी कुछ होगा तो सिर्फ बिहार नहीं पूरे देश की साख पर सवाल उठेगा कि भारत अपने मेहमानों को भी सुरक्षा नहीं दे पाता, बिहार सरकार अपने मेहमानों को भी नहीं बचा पाती और इसीलिए सिक्योरिटी की इतनी तगड़ी व्यवस्था की जाती है। फिलहाल G20 के बैठक को लेकर मेहमान पहुंचने लगे हैं। अब आते हैं कि तेजस्वी यादव की तरफ से क्या विशेष तैयारी है। तो तेजस्वी यादव के पास बिहार का पर्यटन विभाग है। अब पर्यटन विभाग का सुनिए कि तेजस्वी यादव के पर्यटन विभाग ने विशेष तौर पर तैयारी की है कि ब्रांड जो है बिहार का, उसकी ब्रांडिंग की जाए। जब बिहार पर्यटन का ब्रांडिंग होगा तो और लोग यहाँ पर घूमने आएंगे, वो जानेंगे, देखेंगे कि बिहार में घूमने वाला क्या है। जब वे यहाँ पर घूमने आएंगे तो निश्चित तौर पर उनके आने से बिहार का पर्यटन बढ़ेगा, बिहार सरकार की कमाई बढ़ेगी, यहाँ की अर्थव्यवस्था सुधरेगी और इसी को लेकर पूरा का पूरा बंदोबस्त किया गया है। जो जानकारी अब तक कार्यक्रम की आई है उसके मुताबिक 22 और 23 को कार्यक्रम होगा, यानी कि कल और परसों। 24 तारीख को जो मेहमान होंगे वो जाएंगे नालंदा घूमने। हमने यहाँ पर प्रतीकात्मक रूप से तस्वीरें लगाई हैं आपको समझने के लिए। नालंदा में जब इन तमाम अलग-अलग 20 विदेशी देशों के मेहमान जाएंगे, आप यहाँ पर तमाम झंडों को देखिए। यहाँ पर एक झंडा अपने देश का है और बाकी के सारे झंडे अलग-अलग यानी कि दूसरे देशों के हैं। और इन तमाम देशों के मेहमान जो हैं वो राजधानी पटना में आ रहे हैं और राजधानी पटना में उनके लिए 150 मजिस्ट्रेट, 1000 से ज्यादा जवानों को तैनात किया गया है कि वे उनको सिक्योरिटी देंगे। अब आगे देखते रहिए कि और क्या कुछ खबर आती है और क्या कुछ जानकारी आती है। जो भी और नया अपडेट, जो भी और नई जानकारी आएगी वो सब हम आप तक पहुंचाएंगे। तमाम खबरों के लिए हमारे साथ बने रहिएगा। वीडियो यहीं पर समाप्त करते हैं। कैमरे से विशाल खड़े हैं और मैं मोहित कुमार सिंह। बहुत बहुत धन्यवाद।